नमस्कार आप देख रहे हैं प्रातकाल और मैं हूँ आपके साथ आंचल मानिक आज हम बात करेंगे एक दिल्चस्प और महत्पपूर्ण खगोल शास्त्रिय विशय पर एस्ट्रॉइब हम जानेंगे कि एस्ट्रॉइब क्या होते हैं कि उनासा अक्सर प्रिथ्वी वासियों को इस बारे में चितावनी देता है और क्यूं ये एस्ट्रॉइब अक्सर प्रिथ्वी से दूर से ही निकल जाते हैं आखिर क्या है ये एस्ट्रोइब सबसे पहले आए समझते हैं कि एस्ट्रोइब क्या होते हैं एस्ट्रोइब छोटे छोटे खगोलिये पिंड होते हैं जो मुख्य रूप से सौर मंडल में पाय जाते हैं ये पिल्ड धातू और चर्टानों से बने होते हैं और इनका आकार कई किरोमीटर से लेकर कुछ सो मीटर तक हो सकता है एस्ट्रॉइल मुख्य रूप से मंगल और प्रिहस्पती के बीच के शेत्र में पाय जाते हैं क्यों नासा अक्सर प्रिथ्विवासियों को देता है चितावनी अब जब भी कोई बड़ा एस्ट्रॉइल प्रिथ्वी के करीच से गुजरता है नासा और अंधनी अंत्रिक्षेजन्सिया सतर्क हो जाती हैं इसका कारण यह है कि बड़े आतार के एस्ट्रोइब का प्रिथ्वी से टकराने का खत्रा हो सकता है। इसलिए इन एस्ट्रोइबों के बारे में जानकारी प्राक्त करने के लिए वेग्यानिक नियमित्द रूप से उनकी निगरानी करते हैं। और यदि कोई एस्ट्रोइब खत्रे के स्थर तक पहुँचता है तो प्रिथ्वी वासियों को चितावी जारी की जाती है। हाली में नासा के चितावी के अनुसार 15 सितंबर 2024 को एस्ट्रोइब प्रिथ्वी की ओर बढ़ता हुआ देखा गया था। और नासा ने ये भी आशनका जताई थी कि वो एस्ट्रोइब 17 सप्टेम्बर 2024 को प्रिथ्वी से तत्रा सकता था। हाला कि ये बड़ा हाथ सा टल गया है और वो एस्ट्रोइब प्रिथ्वी की कक्षा से एकदम नस्दीक से गुजरा था। अब बात करते हैं कि एस्ट्रोइब अक्सर प्रिथ्वी से दूर से ही क्यों निकल जाते हैं। इसका मुझ्यकारण है कि सौर वंदल में एस्ट्रोइब की कक्षाएं काफी विस्तृत्थ होती हैं। एस्ट्रोइब की कक्षाएं कई अलग-अलग पथो पर हो सकती है। और उनकी गती भी अत्यंत तेज होती है। जब एक ऐस्टरॉइड फृथवी के पास से गुजरता है तो इसका रास्ता और गत्थी पूरी तरह से निर्धारिक नहीं होता हूँ और इसका वा संपर्ख पृथवी से नहीं होता है। उनका प्रिथ्वी से टकराने का जोखिन बहुत कम होता है वेग्यानिक नियमित रूप से इनका ट्राक करते हैं ताकि अगर कोई एस्ट्रॉइब खत्री के इस तर तक पहुंचता है तो समय पर उपाई किया जास्टॉइब एक महत्वपूर्ण और दिल्चस्प खगोलिय व सर्पित्वी से दूर ही लगती है आशा है कि इस वीडियो से आपको एस्ट्रॉइब और उनकी निगरानी के बारे में एक स्पष्च समझ मिली होगी ऐसी ही ताजा अपडेट्स और रौचंग जानतारियों के लिए हमारे साथ जुड़े रहिए हमारे चैनल को फॉलो सब् सब्सक्राइब और शेर करना ना बुलें आपना ध्यान रुटकी नामस्कार